Once again good evening to everyone. और मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर रहा था जिसका नाम है रीवैल्यूएशन अकाउंट। और मैं जल्दी से आपको रिवाइज करा देता हूँ, हार्डली टू मिनट्स लेंगे। रीवैल्यूएशन फटाफट रिवाइज करा देते हैं। रीवैल्यूएशन एक अकाउंट है जिसमें डेबिट साइड और ये वाली साइड कौन सी होती, क्रेडिट। रीवैल्यूएशन को आप 11th में जानते थे प्रॉफिट एंड लॉस के नाम से, तो रीवैल्यूएशन को पी एंड एल अकाउंट बोला जाता है। पी एंड एल मतलब सारे एक्सपेंसेस और लॉसेस डेबिट में आएंगे, और अगर कोई इनकम होती है या कोई गेन होता है तो वो क्रेडिट आएगा। उसके बाद लास्ट में, जैसे 11th क्लास के लास्ट में आता था नेट प्रॉफिट, यहाँ पे नेट वर्ड यूज नहीं करते, सिर्फ क्या वर्ड यूज करते हैं, प्रॉफिट। ये लास्ट फिगर है जो लास्ट में आता है नेट लॉस, तो यहाँ पे क्या आता है, लॉस। और बीच में बहुत सारे एक्सपेंसेस आएंगे, लॉसेस आएंगे, इधर इनकम्स आएंगी, गेन्स आएंगे। अब मैंने आपको ट्वेल्थ क्लास के अकॉर्डिंग बताया था, मैं आपसे पूछ रहा हूं, सोच के बताना, अगर, अगर हमारी असेट्स इंक्रीज होती हैं, हमारी असेट की वैल्यू, बेटा वैल्यू इंक्रीज हो रही है, जल्दी से बताओ डेबिट में आएगा क्रेडिट में, सोचो आप, प्रॉफिट है लॉस है, फटाफट रिवाइज करेंगे जल्दी जल्दी। बेटा अगर असेट्स की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो आपके लिए प्रॉफिट है, इट मींस कहाँ आएगा, क्रेडिट साइड में आएगा। और बताओ अगर हमारी लाइबिलिटीज, लाइबिलिटी की वैल्यू, लाइबिलिटी की वैल्यू कम हो रही है, हमारी लाइबिलिटी कम हो रही है, तो बताओ कहाँ आएगा, जल्दी से बताओ। हमारी लाइबिलिटी कम हो रही है, कम होने का मतलब है आपकी उधारी कम हो रही है, और उधारी कम होने का मतलब फायदा होता है, फायदा, तो ये भी कहाँ आएगा, क्रेडिट साइड। तो ऐसे ही डेबिट साइड में एक्सपेंसेस आएंगे, क्रेडिट साइड में ये आएगा। अब हमने क्या करना है, आप मेरी बात सुनेंगे ध्यान से। बेटा मैंने ये एक असाइनमेंट बनाया है, इस असाइनमेंट में आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या दे रखी है आपको बैलेंस शीट। बैलेंस शीट आराम से एक बार समझते हैं।
ए और बी कैपिटल है और इनकी वन रेशो वन, यानी सर ये कौन सी रेशो हो गई? This is called old ratio. दो पार्टनर से ओल्ड रेशो। उसके बाद लिखा है employees provident fund, outstanding rent, creditors, bank overdraft. नीचे गया, नीचे लिखा है वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, मैं अभी सिर्फ रीड कर रहा हूं। फिर लिखा हुआ है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, ये हम पढ़ चुके हैं चेंज इन PSR के अंदर। यहां चलते हैं, stock, machinery, debtor, provision, building है दिल्ली में, land, BR, furniture, patents, copyrights, car, trademark, books and periodicals, freehold, building Noida में भी है, इन्वेस्टमेंट लूज टू। ये पूरी एक बैलेंस शीट है। और उसके बाद ये हैं आपकी एडजस्टमेंट्स। बेटा ट्वेल्थ क्लास में जितनी भी बुक्स हैं, ग्रेवाल सर की बुक, डीके गोयल सर की बुक, जितनी भी बुक्स और भी हैं, उन सबको मैंने कंबाइन करके एक जगह सारी की सारी रीवैल्यूएशन की एडजस्टमेंट्स कर दी। अगर आपने सारी एडजस्टमेंट्स कर ली तो आपकी पूरी की बुक बुक खत्म। बुक का मतलब रीवैल्यूएशन, अगर जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो रीवैल्यूएशन चैप्टर फोर में भी है, रीवैल्यूएशन फाइव में भी है, सिक्स में भी है, सेवन में भी है। It means अगर एक बार हमने ये असाइनमेंट कर लिया तो आपके चारों चैप्टर्स का ये मेजर टॉपिक खत्म हो जाएगा। और अगेन ये वाला जो असाइनमेंट है मैं आपको वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगा आज, आप वहां से डाउनलोड कर लेना। ठीक है, अब आगे चलते हैं जरा। अब इसको जरा असाइनमेंट को समझते हैं। पहले है वन टू फोर्टीन, फिर बीच में गैप है, फिर है फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, फिर गैप दिया हुआ है। पहले असाइनमेंट को पढ़ना सीखो। एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी गैप है। बेटा ये गैप पता है क्या है? जैसे कौन बनेगा करोड़पति में पड़ाव होते हैं, ये पहला पड़ाव है। पहला पड़ाव आसान होता है, ये नेक्स्ट पड़ाव है, ये थोड़ा सा मुश्किल होगा, ये और नेक्स्ट है, ये और मुश्किल होगा। तो धीरे धीरे करके डिफिकल्टी लेवल बढ़ता जाएगा। और जैसे ही आप लास्ट पड़ाव में आएंगे 28 क्वेश्चन, जैसे ही हम 28 क्वेश्चन कर लेंगे हम जीत जाएंगे सात करोड़ रुपए। क्या आपको ये लेवल वाली बात समझ आई है असाइनमेंट में? बेटा जल्दी से बताइए चैट बॉक्स में, इज इट क्लियर कि ये डिफिकल्टी लेवल्स का क्या मतलब है? निधि, समीक्षा, तन्वी, कृष्णा, चरवी, चारवी सिंगल, कृष्णा, रितिका, कुसुम। चलिए, और जैसे ही आप 28 कर लेंगे उसके बाद आप स्पेशल एडजस्टमेंट्स करने के लायक बन जाएंगे, आप कैपेबल बन जाएंगे स्पेशल एडजस्टमेंट्स, और पेपर में स्पेशल एडजस्टमेंट्स ही आएंगी। तो पहले तो मैं आपका बेस क्लियर करूंगा टेक्निकल क्वेश्चंस करके, और फिर हम आएंगे स्पेशल एडजस्टमेंट्स पे। तो ये है हमारी पूरी कहानी। असाइनमेंट मैंने आपको समझा दिया, अब जरा आराम से चलते हैं, जरा देखना ध्यान से। मैं आपके साथ जरा रीवैल्यूएशन की बातें करूंगा। मुझे इतना याद दिलाओ, मैंने आपको एक आसान तरीका बताया था। मैंने कहा कहीं भी टू और एट लिखा हो, क्या मैंने ये वाला टॉपिक कराया था आप बच्चों को? टू और एट लिखा हो या लिखा हो बाई, बेटा क्या मैंने क्लास में ऐसा कुछ बताया है? खुशबू, समीक्षा, कहीं लिखा था हमने ऐसा कुछ? जल्दी से बताइए। यस, वेरी गुड। चलिए, आप सबको पता है टू और एट में हम क्या करते हैं, हम डिफरेंस निकालते हैं, और बाई वाला अमाउंट, बाई वाला अमाउंट डायरेक्ट आता है रीवैल्यूएशन के अंदर। तो ये दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। चलिए अब जरा आराम से समझते हैं कैसे करना है। मैं आपके साथ यहां बनाता हूं एक रीवैल्यूएशन अकाउंट। बेटा आपने बस समझना है, पहले हम आसान लेवल करेंगे फिर मुश्किल लेवल पे आएंगे। डेबिट क्रेडिट। चलिए मुझे बताओ, ये बैलेंस शीट में स्टॉक दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है बेटा जल्दी से बताओ ये कितना लिखा है, इससे पता लगेगा कॉपी क्लियर है या नहीं है। स्टॉक कितना दिया हुआ है? स्टॉक दिया है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, एक लाख बीस हजार का स्टॉक है। अब चलते हैं एडजस्टमेंट पर। Adjustment number one, stock is to be valued at, at stock की वैल्यू हो गई एक लाख दस हजार। चेक करो, मैंने कहा था एट और टू में क्या करते हैं डिफरेंस, तो एक बार आराम से चेक करते हैं। पहले पता है स्टॉक कितने का था? पहले था वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का, और अब कितना हो गया एक लाख दस हजार। आपको पता है आपका स्टॉक कम हो गया बेटा, नुकसान हो गया, हमारी असेट कम हो गई, असेट की वैल्यू कितनी कम हो गई, डिफरेंस दस हजार। तो ये पहली एडजस्टमेंट हो गई खत्म। दस हजार से स्टॉक आपका क्या हो गया कम। और आगे चलते हैं, दोबारा से आते हैं, आराम से देखो, सारी बुक खत्म हो जाएगी। कॉपीराइट, कॉपीराइट की वैल्यू बताओ कितनी है, दस हजार। दस हजार की कॉपीराइट है। Adjustment number two, Present market value of copyright is eight thousand. दस हजार की खरीदी थी, आज मार्केट में बिक रही है आठ हजार। आपको पता है प्रॉफिट हुआ या लॉस? जल्दी बताओ बेटा, प्रॉफिट हुआ या लॉस? लॉस हो गया। कितने का लॉस हो गया? दो हजार का। तो ये आगे टू कॉपीराइट, खत्म कहानी। तो बस प्रॉफिट और लॉस याद रखेंगे तो सारे क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे। आगे चलो, यहां पे बताओ ये क्या लिखा है, बुक्स एंड पीरियोडिकल्स। पहले बताओ बुक्स क्या होती हैं। बुक्स वो होती हैं जो आप बच्चे पढ़ते नहीं हो। ये बताओ any idea what about periodicals? बेटा किसी को पता है पीरियोडिकल्स क्या होते हैं? पीरियोडिकल्स, तन्वी बैलेंस शीट नहीं, बुक्स का मतलब, हाँ बुक्स जो हमारी नॉर्मल बुक्स होते हैं, बैलेंस शीट का भी एक दूसरा नाम होता है बुक्स। Very good. पीरियोडिकल्स क्या होते हैं? पीरियोडिकल्स, पीरियोडिकल्स का मतलब होता है magazines. Periodicals, very good Samiksha, magazines होता है। हमारे पास कितने की बुक्स एंड पीरियोडिकल्स पड़ी हैं? आठ हजार। अब आगे चलते हैं, adjustment number three, value, value of books and periodicals increase, बढ़ गई। क्या लिखा है यहाँ पे? टू, अट्ठारह हजार। टू का मतलब होता है डिफरेंस, हिंदी में कहते हैं तक। आठ हजार थी, अट्ठारह हजार तक हो गई। जल्दी से बताओ कितनी बढ़ गई बेटा। टू में क्या देखते हैं? डिफरेंस। आपको पता है आपकी बुक्स की वैल्यू बढ़ गई बाय बुक्स एंड पीरियोडिकल्स, कितने से बढ़ गई? दस हजार से बढ़ गई। आपको प्रॉफिट हो गया, बुक्स एंड पीरियोडिकल्स टेन थाउजेंड का प्रॉफिट। और आगे चलते हैं, ये आसान आसान है, आपकी स्पीड बनेगी। यहां बताओ फ्री होल्ड प्रीमाइसेस, प्रीमाइसेस का मतलब होता है लैंड एंड बिल्डिंग। कितने की है? पच्चीस हजार की है। Point number four, freehold premises reduce, बेटा कम हो गई, टू लिखा है, टू, पच्चीस हजार की थी, कितनी कम हो गई? पच्चीस हजार की थी, तेईस हजार। टू का मतलब होता है तेईस हजार तक हो गई। खरीदी थी पच्चीस हजार की, अब कितनी हो गई? तेईस हजार। मुझे ये बताइए नुकसान कितना हुआ? मेरा नुकसान कितना हुआ? नुकसान हुआ दो हजार। आपको नुकसान फायदा समझ आना चाहिए। Adjustment number four, to freehold premises, दो हजार का नुकसान हो गया। और आगे चलते हैं। बेटा क्या ये बातें आपको समझ आ रही हैं? ये सारे पॉइंट्स हम कैसे करते जा रहे हैं? Is it clear to all of you? पहले बताओ जल्दी से, क्या ये बात समझ आई है एवरीवन? और मैं एक बार चेक करता हूं पुराना, मैंने आपको लास्ट क्लास में क्या कराया था। मैंने आपको लास्ट क्लास में ये बताया था कि ये इस तरह से रीवैल्यूएशन बनाया जाता है और रीवैल्यूएशन में यहाँ पे क्या आती हैं, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी। अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी मतलब आपका नुकसान है, आपको पता ही नहीं था, नुकसान हो गया। और यहाँ आती हैं अनरिकॉर्डेड असेट, जैसे गिफ्ट का मैंने एग्जांपल दिया था। तो ऐसी असेट्स जो आपको पता नहीं है, आपके लिए क्या बन जाता है, प्रॉफिट बन जाता है। तो अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी और अनरिकॉर्डेड असेट्स आती हैं। ये मैंने पुराना रिवाइज करा दिया। आओ जरा ध्यान से, एडजस्टमेंट नंबर फाइव साफ लिखा है अनरिकॉर्डेड। बेटा अनरिकॉर्डेड का मतलब बैलेंस शीट में नहीं है, अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट असेट है। कितने की है? पांच हजार। जल्दी से बताओ, अनरिकॉर्डेड असेट है, हमारे लिए प्रॉफिट है लॉस है? बोलो जल्दी से बेटा, हमारे लिए प्रॉफिट है या लॉस है? ऑफ कोर्स हमारे लिए अनरिकॉर्डेड असेट क्या होता है? प्रॉफिट। कितने का प्रॉफिट हो गया? पांच हजार। बस आपके दिमाग में दोस्तों प्रॉफिट और लॉस चलना चाहिए। ये सारी चीजें तो रटने वाली हैं, ये टू एट बाई, ये बेटा रटने का तरीका है। आपके दिमाग में प्रॉफिट और लॉस चलना चाहिए क्योंकि पेपर टेक्निकल आएगा। एक बार फिर कोशिश करते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स लिखा है अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी, बताइए प्रॉफिट है लॉस है? टुवर्ड्स सप्लायर पंद्रह सौ रुपए की अनरिकॉर्डेड है, आपके लिए प्रॉफिट है लॉस है? आपका पंद्रह सौ रुपए का लॉस हो गया, एक अनरिकॉर्डेड थी अब रिकॉर्ड हो गई, यहां लिखेंगे अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी सप्लायर। तो ये भी बात हमारी खत्म। और आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर सेवन, पहले देखते हैं फर्नीचर। यहां पे बताओ फर्नीचर कितने का है? सिक्सटी थाउजेंड का, साठ हजार का फर्नीचर है। समझना जरा मेरी बात, Furniture is to be taken at, at लिखा है, फर्नीचर की वैल्यू हो गई अस्सी परसेंट। जरा मतलब समझें, धीरे धीरे करके मुश्किल होता जाएगा। फर्नीचर पीछे कितना था? फर्नीचर था साठ हजार का, कह रहे हैं साठ हजार का फर्नीचर था, आज फर्नीचर की वैल्यू हो गई एट्टी परसेंट। जरा इसका एट्टी परसेंट निकालूं बेटा, बताओ इसका एट्टी परसेंट कितना हुआ? इसका एट्टी परसेंट हुआ फोर्टी एट थाउजेंड। ये हो गया इसका एट्टी परसेंट। बट यहाँ क्या लिखा है? एट। एट में क्या करते हैं? डिफरेंस साठ हजार और फोर्टी एट, ये बताओ कितना डिफरेंस आया, लॉस कितना हुआ? आपको पता चला लॉस कितना हुआ? बेटा साठ हजार की चीज फोर्टी एट हो गई तो नुकसान कितना हुआ? बारह हजार का। वेरी गुड अमन, तो डिफरेंस आया बारह हजार। तो धीरे धीरे करके हम टेक्निकल लेवल बढ़ता जाएगा हमारा फर्नीचर। तो बारह हजार का नुकसान हो गया, इसका मतलब डिफरेंस आया बारह हजार। नेक्स्ट चलते हैं पॉइंट नंबर एट, मशीनरी। पहले देखें तो सही मशीनरी है कितने की। बेटा एक बार चेक करो मशीनरी कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई, ये रही। मशीनरी है एक लाख अस्सी हजार की। पढ़ो जरा, मशीनरी पे क्या लग रही है? डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन क्या कहते हो बेटा? डेप्रीसिएशन एक्सपेंस है, यस और नो? क्या डेप्रीसिएशन एक्सपेंस है? जल्दी से बताओ, यस और नो। चारवी सिंगल, आरती, मुस्कान, डेप्रीसिएशन हमारा एक्सपेंस है। क्या लिखा है? बाई। बाई वाला अमाउंट डायरेक्ट आएगा, कितना है? Thirty three point thirty three percent. जरा एक बार thirty three point thirty three percent निकालें, आओ मेरे साथ जरा यहाँ पे देखते हैं। मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ एक बार। पहला क्वेश्चन तो ये कुछ बच्चों को डाउट होता है सर thirty three point thirty three percent कैसे निकालते हैं। बेटा एक बार समझ लो, फिर हमेशा ये चीज क्लियर हो जाएगी। Thirty three point thirty three percent का मतलब कुछ बुक्स में ऐसे भी लिखा होता है thirty three one third percent, mix fraction, ये मिक्स फ्रैक्शन है, ये डेसिमल है, बोथ हैविंग सेम। अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो थर्टी थ्री थ्री ज़ा नाइनटी नाइन प्लस वन, थर्टी थ्री थ्री ज़ा नाइनटी नाइन प्लस वन, ऊपर आया हंड्रेड, नीचे आया थ्री और परसेंटेज। मैं सॉल्व करता जा रहा हूँ और आगे चलते हैं। परसेंटेज हटा दो।
हंड्रेड अपॉन थ्री परसेंटेज हटानी है मुझे, हटाने का मतलब है डिवाइड करोगे हंड्रेड से, परसेंटेज हट गई। अब बताओ नेट आंसर कितना आया? नेट आंसर आया वन थर्ड। तो हमेशा याद रखेंगे थर्टी थ्री वन थर्ड परसेंट है या ऐसे कहीं भी लिखा है, उसका नेट आंसर कितना आता है। अब दोबारा से इस पे कभी भी टाइम नहीं लगाएंगे, नेट आंसर आता है वन थर्ड। इसका मतलब अगर, अगर हम thirty three one third, thirty three point thirty three की जगह लिख दें वन थर्ड, तो भी बात एक ही है। वन थर्ड बड़ी जल्दी समझ आ जाएगा। डेप्रीसिएशन लगी है वन थर्ड, बाई लिखा है, बाई मतलब बाई वाला अमाउंट डायरेक्ट आता है। पता है मशीनरी कितने की थी? मशीनरी थी एक लाख अस्सी हजार की। एक लाख अस्सी हजार का वन थर्ड कितना हुआ? एक लाख अस्सी हजार का वन थर्ड, साठ हजार की डेप्रीसिएशन, साठ हजार की डेप्रीसिएशन। तो मैंने यहाँ लिखा टू डेप्रीसिएशन ऑन मशीन, कितने की डेप्रीसिएशन लगेगी? Sixty thousand. Point number eight. बेटा एक बच्चे को सेवंथ पॉइंट में डाउट है, सेवंथ पॉइंट में एट लिखा हुआ है, एट का मतलब होता है डिफरेंस। तो 80%, मैंने पहले इसका 80% निकाला, 80% आया 48, बट क्योंकि एट लिखा था इसलिए मैंने इन दोनों का क्या निकाला, डिफरेंस, और डिफरेंस कितना आया मेरे पास 12,000, तो 12,000 का लॉस हो गया। तो पहले आप 80% निकालेंगे, उसके बाद आपका नुकसान होगा। बेटा Krishna, is it clear to you? आपका ये डाउट था, जल्दी से बताओ। मशीनरी हो गई साठ हजार की डेप्रीसिएशन। और आगे चलते हैं, चलिए point number nine, building at Delhi. Delhi वाली बिल्डिंग एप्रिशिएट हुई है। एप्रिशिएट का मतलब क्या होता है? डेप्रिशिएट का मतलब वैल्यू कम होना और एप्रिशिएट का मतलब वैल्यू इंक्रीज होना। और क्या लिखा है? बाई, बाई वाला अमाउंट डायरेक्ट आएगा। आपकी बिल्डिंग बढ़ रही है बेटा, अगर आपकी बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ रही है, आपको पता है क्या हुआ? आपको प्रॉफिट हुआ। हमारी बिल्डिंग, हमारी बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब आपको क्या हुआ? प्रॉफिट हुआ। कितने से बढ़ रही है? ट्वेंटी परसेंट। चेक करें एक बारी, कहाँ गई बिल्डिंग? बिल्डिंग एट दिल्ली दो लाख की थी, दो लाख का बीस परसेंट, चालीस हजार से बढ़ गई। बेटा चालीस हजार से आपकी बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ गई, आपको हो गया प्रॉफिट। बेटा धीरे धीरे करते करते मैं टेक्निकल लेवल पे आता जा रहा हूं, चलिए और आगे चलते हैं। Point number ten, outstanding rent. पहला क्वेश्चन ये, आउटस्टैंडिंग रेंट असेट है या लायबिलिटी? चेक करो जल्दी से, ढूंढो आउटस्टैंडिंग रेंट कहाँ है। ये रहा। आउटस्टैंडिंग रेंट क्या होती है? हमारी लायबिलिटी होती है। कितने की लायबिलिटी है? पंद्रह हजार। आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी, बेटा लायबिलिटी बढ़ रही है, आराम से बताओ, लायबिलिटी बढ़ती है, प्रॉफिट हुआ या लॉस? पहले आप ये बताओ, आगे नहीं पढ़ना। आपकी लायबिलिटी अगर बढ़ रही है, आपकी लायबिलिटी बढ़ती जा रही है, तो प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ? सो आंसर इज लॉस। और यहाँ क्या लिखा है? बाई। बाई वाला अमाउंट डायरेक्ट आता है, यानी सीधा सत्रह हजार रुपए का लॉस हो गया। बेटा बाई का मतलब होता है सीधा डायरेक्ट, सत्रह हजार का लॉस हो गया। मैंने यहाँ लिखा सेवनटीन थाउजेंड का loss. Point number ten, to outstanding rent, क्योंकि बाई लिखा था। एक बात बताओ, आउटस्टैंडिंग रेंट कितना था? आउटस्टैंडिंग रेंट था पंद्रह हजार। अगर बाई की जगह टू लिखा होता, instead of by if it is written to, तो क्या करते? अगर टू लिखा होता तो क्या करते? डिफरेंस निकालते। पंद्रह हजार और सत्रह हजार का डिफरेंस कितना आया? दो हजार। वेरी गुड खुशबू, समीक्षा, तनवीर। डिफरेंस निकालते, दो हजार का डिफरेंस आता, वो लिखते रीवैल्यूएशन। तो आपको समझ आ गया है बाई और टू में क्या डिफरेंस है। और आगे चलते हैं। Point number eleven, patents. Patents are valueless. Valueless का मतलब होता है जीरो। पेटेंट जीरो हो गए। चेक करें पेटेंट्स, पेटेंट्स थे कितने के? पेटेंट्स थे सेवेंटी फोर हंड्रेड के। बेटा जीरो हो गए, खत्म हो गए, आपकी असेट खत्म हो गई, जीरो हो गई। जल्दी से बताओ प्रॉफिट है या लॉस है? पेटेंट्स हमारे खत्म, प्रॉफिट हुआ या लॉस? जीरो हो गए, सारे के सारे सात हजार चार सौ रुपए जीरो हो गए, नुकसान हो गया। कितने का नुकसान हो गया? सेवेंटी फोर हंड्रेड, क्योंकि अब वो जीरो हो चुके हैं। और आगे चलते हैं।
Point number 12, building at Noida, Noida की बिल्डिंग कम हो रही है। अगर आपकी बिल्डिंग कम होती है इसका मतलब आपका नुकसान होता है। और यहाँ क्या लिखा है, बाई, बाई वाला अमाउंट डायरेक्ट आएगा। बेटा नुकसान हो गया दस हजार रुपए का, सीधा दस हजार रुपए का नुकसान। Point number 12, building at Noida, Noida वाली बिल्डिंग नुकसान हो गया। तो पहले तो बात ये खत्म हो गई पॉइंट नंबर 12। मैं अभी आपके डाउट्स भी लूंगा, डोंट वरी, बस एक पहला पड़ाव खत्म कर लें हम, उसके बाद आपके डाउट लेंगे। पॉइंट नंबर 13, प्रोविडेंट फंड। आपको पता है प्रोविडेंट फंड क्या होता है? असेट होता है या लायबिलिटी? ये देखो चेक करो, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड, फंड क्या होता है? लायबिलिटी। कितने की लायबिलिटी है? चौबीस हजार। मैं अभी आपको मीनिंग भी बताऊंगा, डोंट वरी। बेटा आपकी ये लायबिलिटी है, एल लायबिलिटी है, लायबिलिटी बढ़ गई। पहले ये बताइए प्रॉफिट हुआ या लॉस? लायबिलिटी बढ़ती है तो प्रॉफिट हुआ लॉस? जल्दी जल्दी बताओ सारे स्टूडेंट्स। इसी का फटाफट रिप्लाई करो बेटा, जल्दी से बताइए। लायबिलिटी बढ़ती है तो हमारा नुकसान है, और आपको पता है बाई लिखा है, यानी पांच हजार का आपका क्या हो गया, नुकसान हो गया, क्योंकि वहां पे क्या लिखा हुआ है, बाई लिखा हुआ है। बेटा क्या ये बात आपको समझ आई है? पांच हजार का नुकसान हो गया। मैंने यहां लिखा थर्टीन पॉइंट टू, कितने का नुकसान हो गया? पांच हजार, क्योंकि आपकी लायबिलिटी बढ़ रही है, लायबिलिटी बढ़ रही है। यहां लिखते हैं प्रोविडेंट फंड, पांच हजार का हो गया नुकसान। लास्ट पॉइंट और उसके बाद okay Ishika, last point, point number 14, बस 1 मंथ सैलरी, सैलरी आउटस्टैंडिंग है। आपको पता है आउटस्टैंडिंग सैलरी हमारी असेट होती है या लायबिलिटी? बेटा एक महीने की सैलरी आउटस्टैंडिंग है हमारी, क्या होती है ये? लायबिलिटी।
कितने की है? तीस हजार की। आउटस्टैंडिंग सैलरी है थर्टी थाउजेंड। चेक करो बेटा, ढूंढो क्या आउटस्टैंडिंग सैलरी लिखी है कहीं पर? ये तो सर रेंट है, सैलरी लिखी है क्या कहीं पर? सैलरी नहीं लिखी आपकी बैलेंस शीट में, आउटस्टैंडिंग सैलरी नहीं लिखी। और अगर नहीं लिखी तो आप पता है इसे क्या बोलते हो? आप बोलते हो दिस इज कॉल्ड अनरिकॉर्डेड। क्या बोलते हैं इसको? अनरिकॉर्डेड। अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी है। आपको पता है तीस हजार रुपए का नुकसान हो गया, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी। और इसके साथ साथ हमने पहला पड़ाव खत्म कर लिया। आउटस्टैंडिंग सैलरी तीस हजार रुपए का क्या हो गया, आपको नुकसान हो गया। तो यह ये पहले फोर्टीन पॉइंट्स थे जो आसान थे, लॉजिक आपका यहाँ से बेस क्लियर हो जाएगा। अब मैं कुछ पॉइंट्स के आपको मीनिंग बताऊंगा बेटा। अब हम जरा आपके साथ डिस्कशन करना स्टार्ट करते हैं कुछ पॉइंट्स। अब थोड़ा सा प्रैक्टिकल मैं चाहता हूं आपके साथ डिस्कशन करूं, उस प्रैक्टिकल चीजों को जरा समझेंगे क्या चीज है। पहली चीज employees provident, employees provident fund. ये अब आपकी सिर्फ नॉलेज के लिए मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। अगर आप मेरे से पूछते हो ट्वेल्थ क्लास के लिए, तो ट्वेल्थ क्लास के लिए मैं आपको छोटी सी बात बोलूंगा। एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड क्या होती है? लाइबिलिटी होती है। ट्वेल्थ क्लास दोस्तों यहाँ पे खत्म हो जाती है। एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड क्या होती है? हमारी एक लाइबिलिटी होती है। मैं अब आपको थोड़ा सा आगे ले जाना चाहता हूं। सर ये क्या होता है? जैसे ये हमारा बिजनेस है, ये है साई विनायक, और यहाँ पे जो पार्टनर्स हैं, पार्टनर्स का मतलब मालिक, ओनर्स, ओनर्स कह लो या आप बोल लो पार्टनर्स। तो जो पार्टनर्स हैं वो पार्टनर एक मैं हूं वरुण सर, दूसरे पार्टनर हैं गौरव सर, हम दो पार्टनर। और यहाँ पे हमारे यहाँ पे बड़े सारे वर्कर्स काम करते हैं। वर्कर्स का मतलब है एम्प्लॉइज। एम्प्लॉइज क्या करते हैं? काम करते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम उनको काम करने के बदले क्या देते हैं? सैलरी। आप इनको क्या देते हो? सैलरी। अब मान लो एक वर्कर की सैलरी है दस हजार रुपए।
तो ये पार्टनर्स क्या करते हैं, इस सैलरी में से कुछ पैसा मान लेते हैं पांच सौ रुपए कट कर लेते हैं। सैलरी तो दस हजार रुपए की है, मगर पांच सौ रुपए क्या कर लिए, डिडक्ट कर लिए, और उसको कहाँ डाल देते हैं, पीएफ में। इसका मतलब वर्कर को पता है कितना पैसा मिलेगा, वर्कर को मिलेगा नौ हजार पांच सौ रुपए। और ये जो मैंने पैसे काटे हैं, पांच सौ रुपए जो कट करे हैं, इसके लिए हम बनाते हैं एक प्रोविडेंट फंड। उसके अंदर ये पांच सौ रुपए हम डाल देते हैं। वर्कर का पैसा हमने काटा, उसकी सैलरी से काटा और अपने पास एक गुल्लक बनाई। ये काम कौन करता है, पार्टनर्स। उस गुल्लक के अंदर हमने पैसा डाल दिया, प्रोविडेंट फंड का पैसा डाल दिया। ये पैसा हमने वर्कर का डाला और उतना ही अमाउंट, बेटा ये कानून है, कानून कहता है उतना ही अमाउंट आपको भी डालना पड़ेगा। इसका मतलब पार्टनर्स को भी कितना पैसा डालना पड़ेगा, पांच सौ रुपए। सेम कहानी हर महीने रिपीट होगी, हर महीने सेम कहानी। पांच सौ रुपए इसके डालेंगे और सेम पांच सौ रुपए आप डालोगे, और इसे कहते हैं प्रोविडेंट फंड। जब ये वर्कर्स, बेटा ये वर्कर जब आपकी कंपनी छोड़ के जाएंगे, यानी साई विनायक छोड़ के जाएंगे, रिटायरमेंट लेंगे, जब भी रिटायरमेंट लेंगे ये सारा पैसा इन एम्प्लॉइज को मिल जाएगा, सारा का सारा, यानी पांच सौ पांच सौ हजार, हर महीने के हजार रुपए, जितने महीने काम करेंगे वो सारे के सारे पैसे किसे मिलेंगे, एम्प्लॉय को। तो पहली बात तो क्लियर हो गई, ये प्रोविडेंट फंड, प्रोविडेंट फंड है तो एक गुल्लक, मगर क्या इसका पैसा पार्टनर्स को मिलेगा? बताओ आप सारे बच्चे। बेटे क्या इसका पैसा पार्टनर को मिलेगा, यस और नो? Answer is no. इसका पैसा कब मिलता है? रिटायरमेंट के टाइम, और किसे मिलेगा? एम्प्लॉइज को। और ये पैसा हमारे लिए, साई विनायक के लिए क्या बन गया? लायबिलिटी। बेटा जब भी वर्कर छोड़ के जाएगा ये सारा पैसा आपको उसको देना पड़ेगा, तो रिटायरमेंट के टाइम आपको मिल जाता है। जैसे मैं आपको बताऊं, मेरी जो पहली कंपनी थी जहां पे मैं जॉब करता था वो थी जेनपैक।
Genpact was first company of mine जहां पे मैंने जॉब करी और मैंने वहां पे जॉब करी 18 मंथ्स, 18 महीने मैंने वहां पे काम करा। और 18 मंथ्स के बाद जब मैंने वो कंपनी छोड़ी तो जेनपैक्ट वालों ने मुझे क्या दिया, मेरा प्रोविडेंट फंड का पैसा मुझे दे दिया। 18 महीने बाद जब मैंने जॉब छोड़ी तो मुझे क्या मिला, मेरे प्रोविडेंट फंड का पैसा। इज इट क्लियर बेटा, ये प्रोविजन फंड लायबिलिटी क्यों होती है, जल्दी से बताओ, फटाफट बताइए, क्या ये क्लियर है? पहला पॉइंट, यस और नो। आपके लेवल पे तो सिर्फ लायबिलिटी है, बट मैंने आपको ये भी बता दिया कि ये कभी भी पार्टनर्स में नहीं जाएगी, ये किसे मिलती है, एम्प्लॉयज को। आधा पैसा एम्प्लॉय डालता है और उतना ही आधा पैसा आप भी डालते हो जी। नेक्स्ट चीज, एक बच्चे ने मेरे से पूछा, सर अगर ये सैलरी जो है 1 मंथ सैलरी अगर यहाँ पे बैलेंस शीट में दी होती, बैलेंस शीट में दी होती तो आपको फिर डिफरेंस निकालना पड़ता। बेटा अभी तो ये अनरिकॉर्डेड थी, बट अगर ये रिकॉर्ड होती तो आप सब बच्चे क्या करते, डिफरेंस निकालते। ये भी बात आपको क्लियर हो गई। और एक बच्चे ने मेरे से और पूछा था, एक बच्चे ने पूछा था कि सर पेटेंट्स क्या होते हैं, पेटेंट्स क्या होते हैं। और एक बच्चे ने मेरे से कहा सर ये बताओ कॉपीराइट्स क्या होते हैं। पहली बात, अगर हम ट्वेल्थ की लेवल की बात करें, ट्वेल्थ में पेटेंट्स हमारी क्या होती हैं, असेट, और कॉपीराइट भी क्या होती हैं, असेट। बेटा ट्वेल्थ का लेवल यहाँ पे खत्म हो जाता है, बट हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं आपकी नॉलेज के लिए। कॉपीराइट क्या होता है, नाम से पता लगता है आपके पास एक राइट है, अधिकार है, किस चीज का, कॉपी करने का अधिकार है, तो उसे क्या बोलते हैं हम, कॉपीराइट। जैसे मैं आपको बताऊं, ये बुक किसकी है बेटा, ये बुक है ग्रेवाल सर की, टी एस ग्रेवाल सर की ये बुक है, मगर इसको कॉपी करने का राइट, इस बुक को कॉपी करने का राइट पता है किसके पास है, सुल्तान चंद के पास। और वो कॉपीराइट यहाँ पे लिखा भी होता है, मैं आपको दिखाता हूँ जरा। जैसे ही हम पेज टर्न करते हैं बेटा, अगर आप सबके पास बुक है तो आप एक बार चेक करें, यहाँ पर ना सी लिखा हुआ है बेटा, चेक करो, आप सबकी बुक्स में सर्कल के अंदर सी लिखा होगा। सी का मतलब होता है कॉपीराइट, ऑल राइट्स रिजर्व। बेटा ये कॉपी करने का राइट किसके पास है, बताओ जल्दी से। ये कॉपी हम नहीं कर सकते, ये कॉपी करने का राइट किसके पास है? Sultan Chand and sons private limited, सिर्फ इनके पास है ये कॉपी करने का राइट। तो इस सी को बोलते हैं कॉपीराइट। और कॉपीराइट हमारे लिए क्या होता है? हमारे लिए होता है असेट। अब बात आती है पेटेंट्स। पेटेंट्स, जब भी आप कोई नया इन्वेंशन करते हो, जब भी आप कोई नई इन्वेंशन करते हो और वो इन्वेंशन कोई नया फॉर्मूला आपने इन्वेंट करा, वो फॉर्मूला कोई कॉपी ना करे, सारी न्यू इन्वेंशंस न्यू फॉर्मूला आप क्या करा लेते हो, अपने नाम पर रजिस्टर्ड करा लेते हो, उसे बोला जाता है पेटेंट। कोई कॉपी ना करे इसीलिए कराया जाता है। और उससे क्या फायदा मिलता है, आपके नाम पे जितने पेटेंट्स होते हैं उतना आपकी वैल्यू बढ़ जाती है। इसका मतलब आपने नए नए फॉर्मूले निकाले हैं। मुझे बताओ, क्या आप सब बच्चों ने थ्री इडियट्स मूवी देखी है? जल्दी से बताओ बेटा, क्या आप सब बच्चों ने थ्री इडियट्स मूवी देखी है? और उसमें आमिर खान का नाम क्या होता है? लास्ट में बताओ, लास्ट में आमिर खान का नाम क्या होता है? किसी को पता है बेटा? हाँ, रणछोड़ दास शामर दास चांचड़, ये मत बताना, लास्ट में बताओ नाम क्या था। ना, नाम था फुनसुक, फुनसुक वांगडू। मैं शॉर्ट में लिख देता हूं, फुनसुक वांगडू। वेरी गुड रिया अमन, कुछ बच्चों को पता है बेटा। ये फुनसुक वांगडू रियल में एक पर्सन है, नेपाल का बंदा है ये, नेपाल का पर्सन। और आप मूवी को दोबारा से देखना लास्ट के हाफ एन आवर में, वो बताता है कि फुनसुक वांगडू के नाम पर 400 पेटेंट है। बेटा 400 पेटेंट का मतलब आप समझते हो? 400 पेटेंट का मतलब न्यू इन्वेंशन, न्यू फॉर्मूले, 400 फॉर्मूले बना रखे हैं। तो बहुत बड़ी बात होती है, हम अपनी लाइफ में एक दो फॉर्मूले ही कर लें बहुत बड़ी बात है। फुनसुक वांगडू ने 400 पेटेंट्स कर रखे थे और उसे कोई कॉपी ना करे, इसलिए उसको हम गवर्नमेंट के पास क्या कराते हैं, रजिस्टर्ड कराते हैं। और मैं आपको बताता हूं, मेरी बात सुनना ध्यान से, आपका एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर फाइव, उसके अंदर एक टॉपिक है न्यू रेशो। बेटा न्यू रेशो आपके स्कूल के अंदर आपको कराया जाएगा और जब वो न्यू रेशो का क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं तो उसके अंदर दो मिनट लग जाते हैं स्कूल के अंदर। दो मिनट का मतलब है 120 सेकेंड्स, 120 सेकंड में वो आपका एक क्वेश्चन सॉल्व होगा स्कूल के अंदर। मैंने एक फॉर्मूला बनाया है, उस फॉर्मूले से ये सिर्फ दो सेकंड में आंसर आ जाएगा। तो आप समझो जो मैंने फॉर्मूला जनरेट करा है, दिस इज माई पेटेंट, वो कोई कॉपी ना करे। स्कूल वाले 120 सेकंड्स में कराएंगे और उसी को आप दो सेकंड में निकाल लोगे। तो this is called new invention, new formula, और उसे हम क्या करा लेते हैं, पेटेंट्स। तो वो क्या हो जाती है हमारी असेट। जल्दी से बताओ क्या ये कहानी समझ आई है आप सब बच्चों को? बोलो बेटा फटाफट, जल्दी जल्दी बताओ, is it clear to all of you? अब आपने क्या करना है बेटा, जाते जाते मेरी बात सुने, ये वाला असाइनमेंट मैं अपलोड कर दूंगा अभी वेबसाइट पर और ये क्लास वर्क भी अपलोड कर दूंगा। हमें ये असाइनमेंट सबसे पहले खत्म करना है और उसके बाद फिर हम फटाफट बुक के सारे के सारे क्वेश्चंस खत्म, सारे के सारे क्वेश्चंस हम स्पीड से करेंगे। आप बच्चे बस इसको रिवाइज जरूर करना। आज की क्लास में फ्रेंड्स इतना ही। Thank you so much all of you. Website से बेटा डाउनलोड करेंगे सारे बच्चे।